Shiksha career jobs के कैरियर मार्गदर्शन वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो Assistant Professor बनना चाहते हैं। Assistant Professor का चयन किस प्रकार से होता है, चाहे वो यूनिवर्सिटी में एज पर जो UGC के अनुसार किस प्रकार से होता है, सरकारी कॉलेज जो है उसमें Assistant Professor का सिलेक्शन किस प्रकार से होता है। तो 2022-2023 के अनुसार जो भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है, नए बदलाव है, जो भी लेटर्स है, जो भी सभी की सभी जो है महत्वपूर्ण जानकारी जो है इस वीडियो में जो है मिलने वाली है। क्योंकि UGC नेट का रिजल्ट अभी जारी कर दिया गया था एनटीए के द्वारा, तो ऐसे में जो है Assistant Professor का जो सिलेक्शन जो किस प्रकार से होता है, हम यहाँ पे जो है फॉर्म भरने से लेकर और जो फाइनल मेरिट तक की जो है यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। अच्छा, आपके द्वारा जो है ये वीडियो जो है काफी जो है लाइक की जा रही है, काफी जो है पसंद की जा रही है। पिछले एक साल से जो है ये वीडियो जो है टॉप, टॉप पर बनी हुई है। जैसे ही आप सर्च करेंगे प्रोफेसर कैसे बने, ये वीडियो आपको जो है टॉप पर मिलने वाली है। तो मैं उसके लिए जो है काफी धन्यवाद देना चाहता हूं उन सभी कैंडिडेट्स को, और मैं अपने आप को भाग्यशाली समझता हूं कि आपको जो है मैंने कैरियर मार्गदर्शन जो है इस एरिया में जो है आपको मैंने प्रोवाइड किया। तो ऐसी ही वीडियो जो है डिटेल्ड में मैं जो है, चाहे वो पीसीएस की हो चाहे कैरियर मार्गदर्शन की हो, मैं यहाँ पर लेकर आता रहता हूं। तो जो है चैनल पर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि ऐसी ही वीडियो आपको यहाँ पर मिलती रहे। तो चलिए बने रहे शुरू से लेकर अंत तक, ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे स्किप ना हो। सबसे पहले अगर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होती है Assistant Professor के लिए या लिखित परीक्षा के आधार पर आपको जो है यहाँ पर भर्ती होती है, तो क्या एलिजिबिलिटी है? एलिजिबिलिटी की बात करें तो एज पर जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के रेगुलेशंस के अनुसार मास्टर डिग्री जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 55% होती है। अगर आप art, commerce, humanities, education, law, social science, science, language, library science, journalist, mass communication, drama and visual art और साथ ही साथ जो म्यूजिक परफॉर्मिंग आर्ट है उनमें या कोई भी इंडियन आर्ट है उसमें Assistant Professor बनना चाहते हैं तो 55% अंकों के साथ मास्टर डिग्री संबंधित सब्जेक्ट में आपकी होनी चाहिए। जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स को 5% की छूट है यहाँ पर, यानी कि एससी, एसटी, ओबीसी और दिव्यांगजनों को यहाँ पर, ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग जो नॉन क्रीमी लेयर है उनको यहाँ पर 50% अंकों के साथ मास्टर डिग्री होनी चाहिए। पहली तो कंडीशन यह है। दूसरी कंडीशन यह है कि आपका नेट, चाहे वो UGC नेट हो चाहे सीएसआईआर नेट हो, आपका क्वालिफाई होना चाहिए, या सेट, सेट यानी कि स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट। अब कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पे जो है सेट के बारे में या स्लैट के बारे में नहीं जानते होंगे, तो वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाना है आपको Assistant Professor कैरियर में, तो वहां पे आपको मिल जाएगी डिटेल्ड में। तो या तो आपके पास नेट क्वालिफाई हो, या आपने सेट या स्लैट क्वालिफाई किया हो, या आपके पास पीएचडी डिग्री हो, तो इन तीनों में से एक अगर आपके पास है तो आप Assistant Professor के लिए एलिजिबल है। ठीक है, अब कुछ कैंडिडेट्स के मन में यहाँ पे आ रहा होगा कि क्या पीएचडी अनिवार्य है, मैंडेटरी है। अगर पीएचडी अनिवार्य है तो जो है कब तक जो है, अगर अभी तक नहीं हुए तो कब तक होगी? तो यहाँ पर जुलाई 2023 तक, 1 जुलाई 2023 तक जो है यहाँ पर पीएचडी जो है Assistant Professor के लिए वो मान्य नहीं है, मतलब अनिवार्य नहीं है, मान्य सॉरी अनिवार्य नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैं लेटर जो है दिखा देता हूँ UGC का इसके रिगार्डिंग। इसके जो रिगार्डिंग है वो आपको यहाँ पर UGC का लेटर 12 अक्टूबर 2021 का है। जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं 12 अक्टूबर 2021 का ये लेटर है। किसके संबंध में है? यहाँ पे PhD as mandatory requirement for appointment of assistant professor. उनके लिए एक्सटेंशन जो डेट है एप्लीकेबिलिटी की, मतलब जब जिस डेट से, किस डेट से एप्लीकेबल हो रही थी, 1 जुलाई 2021 से पीएचडी जो है वो अनिवार्य होने वाली थी। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं UGC in view of Covid 19 pandemic, Covid 19 pandemic के कारण जो है जो डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई थी 2 साल के लिए। यहाँ पे 1 जुलाई 2021 से लेकर 1 जुलाई 2023 तक जो है Assistant Professor के लिए जो पीएचडी है वो अनिवार्य नहीं है। अब 1 जुलाई 2023 से जो है पीएचडी अनिवार्य होगी, ठीक है। इसके बाद होगी कि नहीं होगी वो बाद में आएगा, लेकिन 1 जुलाई 2023 तक जो है ये जो है आपकी पीएचडी मैंडेटरी अनिवार्य नहीं है, ठीक है। तो जो भी इंफॉर्मेशन हम यहाँ दे रहे हैं एकदम जो है ऑथेंटिकेटेड सोर्सेज से आपको यहाँ पर लेटेस्ट इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिलती है इस चैनल पर, तो बने रहे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे जो है अब जो है हम अब हम सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो भी देख लेंगे। उससे पहले मैं बता देता हूं, जो Assistant Professor है चाहे वो यूनिवर्सिटी में हो या कॉलेज में हो, 1 जुलाई 2023 तक जो है आपको यहाँ पर पीएचडी मैंडेटरी नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद भी जो है जो कॉलेज में अगर आप Assistant Professor बनेंगे वहां पे बनने के लिए पीएचडी मैंडेटरी नहीं होती है, लेकिन यूनिवर्सिटीज में अगर आप Assistant Professor बनेंगे तो पीएचडी मैंडेटरी होती है। हाँ, प्रमोशन के लिए, चाहे कॉलेज में प्रमोशन के लिए हो चाहे यूनिवर्सिटीज में, तो आपको जो है पीएचडी मैंडेटरी जरूर होगी, ठीक है। तो आप ये जो है जान लीजिए। नाउ हम सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पे जो है अगर हम बात करें, यहाँ पे दो तरीके हैं सिलेक्शन के प्रोसेस के। पहला तो आपका लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद इंटरव्यू और उसके बाद आपका सिलेक्शन। दूसरा जो तरीका है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है थ्रू इंटरव्यू। केवल यहाँ पे जो है सबसे पहले आप जैसे एप्लीकेशन भरेंगे, उसके बाद आपका यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा आपका एकेडमिक स्कोर के आधार पर, और उसके बाद जो है आपको यहाँ पर इंटरव्यू के माध्यम से जो है यहाँ पर आपका सिलेक्शन होगा। इसमें सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि कैंडिडेट्स को जो है इंटरव्यू के लिए जो है कॉल मोस्टली नहीं आती। काफी सारे कैंडिडेट्स का यहाँ पे मैसेज आता है, काफी सारे कैंडिडेट मुझे बताते हैं कि सर हमने फॉर्म तो फिलअप किया था लेकिन हमारी इंटरव्यू के लिए कॉल नहीं आई। तो हम यहाँ पर जानेंगे कि किस प्रकार से जो है इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाता है, चाहे कॉलेज के लिए हो चाहे यूनिवर्सिटी के लिए हो। अच्छा, ये जो मेथड भर्ती का जो मेथड है ओनली थ्रू डायरेक्ट इंटरव्यू जो होता है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी या स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या प्राइवेट यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है ये तरीका जो है फॉलो किया जाता है, या जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है हर राज्य के, उनके द्वारा जो है ये तरीका जो है फॉलो किया जाता है। ये तरीका है एज पर UGC रेगुलेशन जुलाई 2018 का। तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के आधार पर यहाँ पर इसके नंबर दो जो तरीका है उससे यहाँ पर नंबर दो कहने का मतलब है ये वन पहले वाला रिटन एग्जाम और दूसरे वाला यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, ठीक है। अब जो रिटन एग्जाम का जो तरीका है ये जनरली जो फॉलो किया जाता है जो राज्य लोक सेवा आयोग होते हैं, जैसे बिहार राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा Assistant Professor की भर्ती निकली थी, तो उसमें जो है पहले रिटन एग्जाम उसके बाद इंटरव्यू के आधार पर जो है यहाँ पर आपका, और प्लस कुछ मतलब जो है जैसे हरियाणा में है एंड उत्तर प्रदेश में है, तो ये जो है लिखित परीक्षा के आधार पर जो है आपका यहाँ पर सिलेक्शन होता है, फिर इंटरव्यू होता है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि वो लिखित परीक्षा और इंटरव्यू के माध्यम से ही जो है इस तरीके से ही भर्ती कराएंगे, ये उनको डिपेंड करता है वो as per UGC regulation direct recruitment के आधार पर यानी कि इंटरव्यू के आधार पर भी सिलेक्शन हो सकता है और पहले वाला तरीका फॉलो करके भी जो है सिलेक्शन हो सकता है। ये दोनों तरीके हैं। अच्छा, कैसे? सबसे पहले अगर हम बात करें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की, जो तरीका नंबर दो था जुलाई 2018 के अनुसार यूजीसी के, तो सबसे पहले तो आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी एप्लीकेशन का मोड है आपको यहां पर भरना होगा। उसके बाद आपको यहां पे जो है शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू के आधार पर। अच्छा, हम बार बार सुन रहे हैं कि शॉर्ट लिस्ट फॉर इंटरव्यू, इसका भी क्राइटेरिया होता है यूजीसी के जो रेगुलेशंस के अनुसार। कॉलेज में शॉर्ट लिस्टिंग करने का इंटरव्यू के लिए तरीका अलग है, यूनिवर्सिटीज का अलग तरीका है इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट करने का। यही हम जो है जानेंगे, वीडियो में बने रहे। अच्छा, उसके बाद जब शॉर्ट लिस्ट हो जाएंगे फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल दी जाएगी एंड इंटरव्यू आपका होगा, फिर फाइनल मेरिट बनेगी और आपका सिलेक्शन होगा। अच्छा, जो दूसरा तरीका है उसमें भी सेम है, ऑनलाइन या ऑफ अप्लाई ऑफलाइन जो एप्लीकेशन होगा आप अप्लाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पर रिटन एग्जाम होगा जो mostly state public service commission के द्वारा फॉलो किया जाता है, उसके बाद इंटरव्यू और उसके बाद फाइनल आपकी मेरिट यहाँ पर बनती है। तो दोनों तरीके हैं। नाउ अब जो है रिटन एग्जाम इंटरव्यू का तरीका तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, लेकिन अभी जो तरीका बचता है वो ये बचता है कि एज पर जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होता है उसमें जो है शॉर्ट लिस्ट इंटरव्यू के लिए किस प्रकार से किया जाता है, तो वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं एज पर यूजीसी। तो सबसे पहले हम देखेंगे सरकारी कॉलेज का जो शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया है इंटरव्यू के लिए वो क्या रहेगा, और फिर देखेंगे यूनिवर्सिटी का। तो चलिए यूजीसी की, चलिए अब जो है हम यहाँ पर देख लेते हैं, ये टेबल थ्री बी है जो यूजीसी रेगुलेशन है उसका। यहाँ पे जो क्राइटेरिया है short listing of candidate for interview और ये Assistant Professor इन कॉलेज, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैं दिखा देता हूं हंड्रेड अंकों का जो है टोटल यहाँ पे जो है अंक होते हैं, जिसमें कि एकेडमिक स्कोर आपका 84। अब एकेडमिक स्कोर कैसे बनता है, एकेडमिक स्कोर आपका 84 वो भी जानेंगे। रिसर्च पब्लिकेशन के अंक आपको अधिकतम छह दिए जाएंगे, टीचिंग एक्सपीरियंस के अधिकतम दस अंक दिए जाएंगे। अच्छा, जो एकेडमिक स्कोर है वो इस प्रकार से बनता है।
सौ में से चौरासी नंबर जो आपको मिलेंगे वो एकेडमिक स्कोर के मिलेंगे। अब चौरासी नंबर में से जो है आपके कितने अंक बनेंगे ये डिपेंड करेगा ग्रेजुएशन में आपके कितने अंक परसेंटेज है। अगर 80 परसेंट से ज्यादा है तो 21 अंक आपको यहां पर मिल जाएंगे। अस्सी परसेंट, साठ परसेंट से अस्सी परसेंट के बीच है तो 19 अंक मिलेंगे परसेंटेज के आधार पर। 60 से 55 परसेंट के बीच है तो 16 अंक, 45 परसेंट से 55 परसेंट के बीच में है तो 10 अंक आपको यहां पर मिलेंगे। तो परसेंटेज के आधार पर आपको यहां पर 21 अंक भी मिल सकते हैं और परसेंटेज के आधार पर आपको यहां पर 10 अंक भी मिल सकते हैं। इसी प्रकार से मास्टर डिग्री में आपकी क्या परसेंटेज रही है, अधिकतम 80 परसेंट से ज्यादा के लिए 25 अंक है। इसी प्रकार से परसेंटेज के आधार पर आपके ये अंक घटते जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 50 परसेंट से आपके 50 परसेंट है तो आपको 20 अंक यहाँ पर मिलेंगे। एमफिल डिग्री आपने कर रखी है 60 परसेंट अंकों के साथ तो 7 अंक, 55 परसेंट अंकों के साथ एमफिल है तो 5 अंक। इस प्रकार से पीएचडी अगर डिग्री आपके पास है तो भाई पीएचडी वाले तो यहाँ पे बाजी मारेंगे, क्योंकि पीएचडी वालों को यहाँ पर 25 अंक एक्स्ट्रा दिए जाएंगे पीएचडी के लिए। आप समझ पा रहे हो यहाँ पे पीएचडी वालों को कितना महत्व जो है Assistant Professor की डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में दिया जाता है। हाँ, अब यहाँ पे ट्विस्ट ये आता है कि आ, सबसे ज्यादा इजीली सिलेक्शन होने के चांसेस उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिनके पास पीएचडी नहीं है कहां पर होते हैं, तो जो राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा भर्ती निकाली जाती है उसमें चांसेस ज्यादा होते हैं। कंडीशन ये है कि अगर वो लिखित परीक्षा प्लस इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन कर रहे हैं तो वहां पे पीएचडी का वेटेज ज्यादा नहीं मिलता है। हाँ, इंटरव्यू में आपको वेटेज मिल सकता है, लेकिन रिटन एग्जाम के आधार पर अगर सिलेक्शन होता है तो जो पीएचडी जिनके पास नहीं है उनका सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा होते हैं। नेट अगर जेआरएफ के साथ है तो 10 अंक मिलेंगे, नेट केवल आपका क्वालिफाई है तो 8 अंक मिलेंगे, स्लेट या सेट क्वालिफाई है तो 5 अंक। रिसर्च पब्लिकेशन आपने जो है पब्लिश की हुई किसी यूजीसी लिस्टेड जर्नल में तो यहां पर अधिकतम 6 अंक मिलेंगे, 2 अंक एक रिसर्च पब्लिकेशन के। टीचिंग डॉक्टरेल एक्सपीरियंस है आपको यहां पर अधिकतम 10 अंक, एक वर्ष के लिए 2 अंक दिए जाएंगे। किसी भी प्रकार का अगर कोई अवार्ड है इंटरनेशनल नेशनल लेवल को तो 3 अंक है, स्टेट लेवल का है तो 2 अंक। इस प्रकार से एमफिल और पीएचडी वालों को अधिकतम 25 अंक है, दोनों अगर जिसने कर रखे अधिकतम 25, जेआरएफ नेट और सेट जिसके ये है जिनके पास तो उनको अधिकतम 10 अंक दिए जाएंगे और यहाँ पे जो है अवार्ड्स के लिए मैक्सिमम 3 अंक। इस प्रकार से आपका 100 अंकों में से आउट ऑफ 100 आपका जो है यहाँ पर स्कोर ए जो एकेडमिक स्कोर है वो बनेगा। और जो कैंडिडेट्स जो है जितनी वैकेंसी है उसी के आधार पर यहाँ पर कट ऑफ रखते हैं और कट ऑफ के आधार पर जो है आपका यहाँ पर जो है इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। मान के चलिए अस्सी, 80 अंक उन्होंने 100 में से कट ऑफ के रखे, तो 80 जिनके बनेंगे 80 से ऊपर बनेंगे तो उन्हीं को जो है यहाँ पर इंटरव्यू के लिए कॉल दी जाएगी। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि क्यों आपकी कॉल नहीं आती है। तो एकेडमिक स्कोर आप जरूर कैलकुलेट करें और आप जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपका एकेडमिक स्कोर जो है कितना, जो क्राइटेरिया है शॉर्ट लिस्टिंग के लिए कितना है, परसेंटेज में ज-, मुझे जरूर बताएं आप कमेंट सेक्शन में, ठीक है। फिर हम बात करेंगे अब जो है इसी में जो है टेबल थ्री ए दे रखी है। यहाँ पे जो है यूनिवर्सिटीज का जो क्राइटेरिया है Assistant Professor की इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टिंग का, अगर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है तो वो कुछ अलग है। यहाँ पे एक तो पीएचडी के लिए कॉलेज में दिए जा रहे थे 25 अंक, यूनिवर्सिटीज में सिलेक्शन के यहाँ पर और वेटेज यहाँ पर पीएचडी वालों को दिया जाता है, 30 अंक यहाँ पर मिलेंगे। और यहाँ पे परसेंट ग्रेजुएशन के आधार पर आप देख सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन की परसेंटेज के आधार पर अंक कैसे दिए जाएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे इस प्रकार से जो है नेट विद जेआरएफ को वहां पर 10 अंक मिल रहे थे, यहाँ पे 7 अंक मिलेंगे। केवल नेट वालों को यहाँ पर 5 अंक मिलेंगे, सेट स्लेट वालों को 3 अंक मिलेंगे, ये बाकी सेम रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एमफिल पीएचडी जिनके पास है वहां पे 25 मिल रहे थे, यहाँ पे 30 मिलेंगे। जेआरएफ नेट वालों को 10 मिल रहे थे तो यहाँ पे 7 मिलेंगे। तो यूनिवर्सिटीज में इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टिंग का जो तरीका है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि पीएचडी वालों को यहाँ पर ज्यादा वेटेज मिलता है, ठीक है। तो आउट ऑफ 100 इसी प्रकार से जो है यहाँ पर आपका 100 में 80 आपका एकेडमिक स्कोर रहेगा, यहाँ पे आपका एकेडमिक स्कोर कॉलेज में 84 का रहेगा। तो इस प्रकार से जो है इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन अगर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हो रहा है तो वो ये तरीका है कि इंटरव्यू के लिए जो है आपको कैसे शॉर्ट लिस्ट किया जाता है, आपकी क्वालिफिकेशन, आपकी graduation, post graduation, MPhil, PhD, NET, publication आपने पब्लिश किया हो, टीचिंग है या कोई अवार्ड है, इस प्रकार से आपका यहाँ पर सिलेक्शन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप तो I hope ये वीडियो जो है आपके लिए जो है काफी हेल्पफुल रहेगी। आपने जाना होगा कि किस प्रकार से सिलेक्शन आपका होता है, कहाँ पे। अब मैंने यहाँ पे एक विश्लेषण प्रदान आपको किया है कि आपको सही डायरेक्शन में आप कहाँ पे प्रिपरेशन करनी है, किस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करनी है, कैसे आपको सिलेक्शन लेना है, तो बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया। अच्छा, एक चीज मैं आपसे चाहता हूं, आप जो है एक तो सबसे पहले जो है वीडियो को लाइक करें, अपना जो एकेडमिक स्कोर बन रहा है वो कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं, और तीसरी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप जो है वीडियो को लाइक करें और इसको शेयर जरूर करें, ताकि ऐसी ही इंफॉर्मेशन उन सभी कैंडिडेट्स को मिले, उन सभी अभ्यर्थियों को मिले जो Assistant Professor बनना चाहते हैं, जो अपना जो है कैरियर बनाना चाहते हैं। एंड चलिए, वीडियो अच्छी लगे तो जरूर जो है आप इसको लाइक करें, और अपनी जो ऐसी ही वीडियो मैं लेकर आता रहता हूं, चाहे वो कैरियर मार्गदर्शन से रिलेटेड हो, एडमिशन अलर्ट से रिलेटेड हो या जॉब अलर्ट से रिलेटेड हो, आपको यहां पर मिलते रहेगी। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। एंड भाई यो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लो यार। Thank you.